सुबह का नाश्ता अच्छा मिल जाए तो पूरा दिन अच्छा चला जाता है तो इसीलिए मैंने सोचा इस रेसिपी को आपके साथ शेयर किया जाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बंगाली स्टाइल दाल पूरी की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा फूली फूली बनेगी और इतनी टेस्टी लगेगी, आप नॉर्मल पूरी खाना भूल जाएँगे। और आप इसको एक बार बना लेंगे ना तो दोबारा ज़रूर बनाएँगे, और ये मेरी गारंटी है। और इसके साथ मैंने बनाया चटपटी सी जो रेस्टोरेंट में मिलती है, आलू की जो भाजी मिलती है, डोसा या पूरी के साथ ही देते हैं, वो मैंने इसके साथ बनाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बड़ी कटोरी इधर उड़ीद की दाल को चार से पाँच घंटे के लिए अच्छे से भिगो लिया था। भिगो के इसका पानी अलग कर लिया हूँ और इसको साइड में निकाल के रख लेंगे। और इधर लिया है मैंने एक मिक्सर का जार। मिक्सर का जार लेके इसका सारा दाल को हम इसमें डाल लेंगे। डाल के इसको अच्छे से बारीक एकदम पतला पेस्ट नहीं करना है, मोटा दरदरा रखना है हमें इसको। तो इसको अच्छे से मोटा मोटा करके पीस लेंगे। और मैंने इधर दाल को पीस लिया है। पीसने के बाद ज़्यादा देखिए इतना ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है। देखिए इतना पेस्ट बराबर है, थोड़ा मोटा मोटा ही रहना चाहिए, नहीं तो दाल हमारी आटा आटा हो जाएगी और पूरी में अच्छी नहीं लगेगी। तो मैंने इधर एक बॉयल लिया है और इसमें डालेंगे हम जो उड़ीद दाल का जो पेस्ट हमने बनाया हुआ था वो डाल लेंगे, क्योंकि मुझे मिक्सर का जार फिर से चाहिए होगा, इसलिए मैंने इसको अलग से एक बॉयल में डाल लिया है। तो इधर मैंने मिक्सर का जार फिर से धो के ले लिया और एक इंच अदरक डाला, चार से पाँच हरी मिर्च डाल लेंगे इसमें और इसको डाल के मोटा मोटा इसको भी पीस लेंगे। तो फिर से मैंने इधर एक बॉयल लिया है और इसमें डालूँगी मैं दो बड़ा कटोरी मैदा। मैदा भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो इधर मैंने डाला है आधा चम्मच नमक और दो बड़ा चम्मच इसमें जो उड़ीद का हमने पेस्ट बनाया हुआ था वो डाल लेंगे और आधा चम्मच इसमें हरी मिर्च का जो पेस्ट हमने बनाया था वो डाल लेंगे। आप इसमें और भी मसाले ऐड करना चाहते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा, ख़राब नहीं होगा। तो आप इसको गेहूँ के आटे से बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी ये पूरी। तो इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा करके पानी डाला है, एक अच्छा सा इसका आटा लगा लिया है और इसमें लास्ट में हम डालेंगे तेल। एक चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है और इसमें डाल के इसको थोड़ा और गूंद लूँगी मैं, क्योंकि हमें इसको 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पर रखना है। तो इसीलिए मैंने इसको लास्ट में तेल डालेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख लेंगे। और इधर मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख लिया था, तो इसमें डालूँगी मैं आधा चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तेल हमें थोड़ा सा डालना है और इसमें डालूँगी जो जो हमने हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था वो सारा डाल लेंगे और डाल के थोड़ी देर के लिए पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे। हमारी हरी मिर्च और अदरक कच्ची रहती है तो उसका थोड़ा कच्चापन हटे, उतना ही हमें इसे पकाना है। और इसमें डालेंगे जो हमने दाल का पेस्ट बनाया हुआ था, वो डाल लेंगे। सारा हम इसमें अभी डालेंगे दाल का पेस्ट और दाल के इसको थोड़ी देर के लिए पका लेंगे अच्छे से। ज़्यादा घट नहीं करना है हमें, थोड़ा ही हमें इसको अच्छे से पकाना है। दाल जल्दी पक जाती है तो हमें थोड़ा पकाना है। और इसमें डाली मैं आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा पाउडर डाला है। मेरे पास ज़्यादा मोटा वाला ज़ीरा नहीं था तो मैंने जीरे पाउडर का यूज़ किया है। और इसमें डालूँगी मैं आधा चम्मच धनिया पाउडर और डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हमें इतना ही पकाना है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। और मैंने पक गया है तो इसको ठंडा होने के लिए रख लेते हैं और इसको अलग से निकाल के मैंने एक एक कढ़ाई को धो के और इसी को मैंने फिर से चढ़ा दिया है। इधर बना रही हूँ मैं आलू की भाजी। इसके लिए मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है, थोड़ी सी राई डाला है बारीक वाली। और इधर लिया है मैंने आलू, प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता लिया है। और इतना ही डालूँगी मैं, ज़्यादा मसाले भी नहीं डालूँगी। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें प्याज। प्याज को हम डाल के हल्का फ्राई कर लेंगे। प्याज में होटल में जो बनाते हैं आलू की भाजी, उसमें प्याज ज़्यादा नहीं पकाते हैं, थोड़ा हल्का कच्चा कच्चा रहता है तो खाने में टेस्ट अच्छा आता है प्याज।
और हमें इसे इतना ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। और दो मैंने हरी मिर्च लिया था, बीच से कट कर लिया था, वो भी डाल लेंगे। और जो उबले वाले आलू रखे थे हमें, वो भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मैं ज़्यादा मसाले का इसमें यूज़ नहीं करी हूँ, आप चाहे तो डाल सकते हैं, मगर उतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। जितनी सिंपल ये भाजी रहती है उतना ही सिंपल उसको हम बनाएंगे। ज़्यादा ज़्यादा मसाले डाल के टेस्ट इसका ख़राब नहीं करेंगे, इसलिए मैंने ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा हरा धनिया जो मैंने काट के रखा था वो इसमें डाल लेंगे। लास्ट में डाल रही हूँ मैं हरा धनिया, क्योंकि हमारी भाजी अच्छे से ये हो जाएगी। और थोड़ा सा हम इसको पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे धनिया पत्ता डालने के बाद। और हम इस भाजी को उतार के रख लेते हैं साइड में। और इधर देख लेते हैं आटा जो मेरा नरम हो गया है, बहुत ही ज़्यादा नरम हो गया आटा। और और एक बार मैं इसको अच्छे से गून लूँगी थोड़ा सा। और इसमें मैंने एक छोटी छोटी सी लोई तोड़ ली है। देखिए आटा बहुत ही ज़्यादा नरम हुआ है और इसका एक पेड़ा बना लूँगी। और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने इसमें ना सोडे का यूज़ किया है। आप बहुत ही अच्छी बनेगी, फिर भी फूली फूली बनेगी पूरी। मैंने सोडे का थोड़ा भी सा भी यूज़ नहीं किया है इसमें। और जो हमने गोल मैंने पेड़ा बना लिया, जो हमने दाल का पेस्ट बनाया था ना सूखा करके, वो इसमें भर लेंगे, मतलब अच्छे से भर लेना है हमें। चलिए सारी दाल मैंने इसमें अच्छे से भर लिया है। अब इसको गोल करके थोड़ा सा और ये कर लेंगे, करके एक पेड़ा बना लेंगे। तो मैंने पेड़ा बना लिया और इधर मैंने तेल बेलन को थोड़ा सा तेल लगा लिया है। आप इसमें आटा लगाएंगे तो अच्छे नहीं लगेगी छनने टाइम का पूरी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा तेल लगाया। तेल लगाएंगे तो इजीली आराम से हमारी पूरी बन के तैयार हो जाएगी। देखिए इधर से बहुत ही अच्छी सी पूरी बन के तैयार है।
तो चलिए पूरी हमारी अच्छे से एक बेल चुकी है और मैंने इसमें पाँच पूरी आराम से बेल लिया है। तेल लगा के बेलेंगे तो बहुत ही इजीली बेल बिल जाएगी। तो इसलिए मैंने इसको पाँचों पूरी को बेल लिया है। और इधर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख लिया था। तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। पूरी को डाल के इसमें छान लेंगे। तो बहुत ही इजी है, आराम से छन जाएगी, कुछ नहीं है आराम से फूल भी जाएगी, बहुत ही गुब्बारे की जैसा फूलेगी। तो देखिए कितने अच्छे से हमारी पूरी फूल रही है। तो मैंने इसको एक साइड फ्राई कर लिया है और दूसरे साइड फ्राई कर लेंगे। और जब भी हम पूरी डालेंगे, हाई फ्लेम में रख के ही हमें पूरी डालना है, क्योंकि लो फ्लेम में रख के डालेंगे तो पूरी हमारी अच्छे से फूलेगी नहीं। इसीलिए हाई फ्लेम रख के पूरी को तेल में डालना। तो अच्छे में चलिए मेरी पूरी छान गई है, मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो यहाँ मैंने सारी पूरी को छान लिया है। देखिए कितने अच्छे से गुब्बारे के जैसा फूल गई है और मैंने इसके साथ रखा है मूली, गाजर का अदरक का अचार, जो बहुत ही अच्छा है। मेरे मेरे चैनल पे अपलोड है इसकी रेसिपी, आप जाए तो जाके देख सकते हैं वहाँ पे। तो देखिए मैंने पूरी कितनी अच्छी से ये पक गई है और इसमें दाल डाले हैं ना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है पूरी। देखिए कितने अच्छे से अंदर से पकी हुई है और दाल की पूरी बहुत ही ज़्यादा टेस्ट।
और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को।